अगर आप प्रेगनेंट हैं तो आपकी दिमाग में बहुत सारे सवाल चल रहे होंगे कि आपको किन बातों का ध्यान रखना चाहिए तो इसके लिए हम आपको दे रहे हैं कुछ टिप्स प्रेगनेंची टिप्स एक से बारा सब्तह तक क्या करें प्रेगनेंसी की खवर के बाद सबसे पहले अपने डॉक्टर से सुझाब लें अपनी जरूरी जाचे करवाएं बच्चे के स्वास का पता लगाने के लिए जन्म से पहले कुछ जाच करवाएं भोजन तरल पधार्त के रूप में लेना शुरू करें ठकावट सुबा महसूस होने वाली कमजोरी यदी हो तो अपने काम करने का समय कम करें भारी चीजों को न उठाएं पपीता को न खाएं एक बार जब आप प्रेगनेंसी के तीन महीने पूरे कर लेते हैं तो परिवार और दोस्तों को खुश खबरी सुनाने की योजना बनाएं एलकोहल ना लें, जादा कॉफी का सेवन करने से बचें, स्मोकिंग छोड़ दें, टेंशन ना लें, उबर खाबर रास्तों से बचें, जितना हो सके उतना आराम करें और हेल्दी डाइट या नहीं स्वस्त आहार को फॉलो करें ब्लड प्रेशर और शुगर लेवल को नॉर्मल रखने के लिए नियमित रूप से टहलें यह आप किसी असमान ने बदलाव महसूस करते हैं, तो अपने डॉक्टर से बात करें प्रेगनेंसी टिप्स 13 से 26 सब्तह में क्या करें अपने आने वाले आपाइनमेंट के बारे में अपने डॉक्टर से सलाह लें डॉक्टर की सलाह पर अपने शुगर लेवल की जाच करवाएं और गर्ववस्ता तक हर तरीके से अपने डाइबिटीज और ब्लड प्रेशर के लेवल को नॉर्मल बनाए रखें खुजली को कम करने के लिए अपने पेट को मोश्राइज करना शुरू करें आरामदाय कपड़े पहने ध्यान रखें तीसरी तिमाही अकसर ठकान लाती है ब्रेगनेंसी टिप्स 27 से 36 सप्ता तक क्या करें यदि आप अचानक अनुभव करते हैं कि हफते में अधिक तेजी से वजन बढ़ रहा है सिरदर्द के साथ या चेहरे और हाथ में सूजन आ रही है तो तुरंत अपने डॉक्टर से समपर करें यदि आपको आराम करने और अच्छी नींद लेने की आवशक्ता महसूस हो तो हफते के अंत में सब काम छोड़कर नींद पूरी करें जैसे जैसे आपका शिशू बढ़ता रहता है आपके अंग सिकुड जाते हैं और उपर की ओर खीचे जाते हैं इससे नेपटने के लिए दिन की दुरान कई बार थोड़ा थोड़ा भोजन खाने की कोशिश करें यह एक बेहद खास समय होता है और इसमें सब भी जरूरी डोकिमेंटेशन हो जाने चाहिए इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करें